Wave and particle velocities, इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पे पहले तो समझते हैं हो क्या रहा है। देखो, हमें एक फ़ोटो दे दी जाएगी और ये फोटो में हमें वेव दिख रही है। हमसे पूछा गया बताओ इस पार्टिकल की वेलोसिटी क्या है। पार्टिकल की वेलोसिटी क्या हो सकती है? देखो, वेव लेफ्ट या राइट मूव कर रही होगी, यहाँ पे पार्टिकल ऊपर या नीचे जा रहा होगा। तो हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या तो पार्टिकल ऊपर जा रहा होगा या पार्टिकल नीचे जा रहा होगा। या ऐसा बोला जा सकता है कि अगर ये वाई एक्सिस है तो या तो पार्टिकल की वेलोसिटी पॉजिटिव होगी या फिर पार्टिकल की वेलोसिटी नेगेटिव होगी, है ना। इसी तरह की चीज़ें होती हैं। अगर एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी है तो फिर हमें फॉर्मूला देखना पड़ेगा, लेकिन क्वालिटेटिवली हम ये चीज़ समझ सकते हैं। तो अब इसको आप कैसे समझोगे? तो मान लो हमें वेव की वेलोसिटी दे दी कि वेव पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही थी, क्या अब आप बता सकते हो कि यहाँ से हमारे पास पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी, पार्टिकल ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा? तो यही चीज़ें पता करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, v of particle is equal to minus times velocity of wave times slope. Slope किस चीज़ का? यहाँ पर आप d y by d x कर सकते हो, है ना। ये हमारे पास वाई है, ये हमारे पास एक्स है। तो एक्चुअली जब आपको ग्राफ दे दिया जाएगा तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, आप देख करके भी बता सकते हो। मैं आपको बताना चाहता हूँ किस तरीके से आप वो कर सकते हो। देखो, यहाँ पर हमें बोला गया है कि वेव इस तरफ जा रही है, थोड़ा इसको फील करने की कोशिश करो। अगर वेव इस तरफ जा रही है तो थोड़े से टाइम बाद वेव फॉर्म हमें किस तरीके का दिखेगा। देखो, पूरी की पूरी वेव को आप इस तरीके से बना सकते हो। मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, एक्चुअली पूरी वेव भी नहीं बनाऊँगा, थोड़ा सा, पर वेव हमारी इस तरीके से जा रही होगी। थोड़े टाइम बाद हमारी वेव इस तरीके से आ जाएगी, है ना। बताओ हमारे इस पार्टिकल के साथ क्या हुआ, कहाँ था पार्टिकल? यहाँ। थोड़ी देर बाद अब पार्टिकल रहना इसी लाइन में है तो पार्टिकल ऊपर गया है, है ना। ये चीज़ मैं देख सकता हूँ, यहाँ पे पार्टिकल ऊपर गया है, तो इससे मुझे पता चलता है velocity of particle is equal to positive. इस तरीके से हम देख सकते हैं। अच्छा, ये तो ग्राफिकली हमने चेक कर लिया। अगर हमें इस तरीके का यूज़ करना है तो कैसे बता सकता हूँ? देखो, हमारे पास वेलोसिटी ऑफ वेव इस तरफ पॉजिटिव दी हुई है, है ना। तो velocity of particle is equal to minus velocity of wave something positive यहाँ पर वो है, ठीक है। अच्छा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर हमारे पास स्लोप क्या है? देखो, स्लोप होता है इस तरीके से टेंजेंट, और अभी यहाँ पर इस ये स्लोप हमारे नेगेटिव होते हैं ना, ये वाले स्लोप पॉजिटिव होते हैं, ये स्लोप हमारा नेगेटिव है, तो यहाँ पर वैल्यू फिर से नेगेटिव आ जाएगी। तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल यहाँ पर अगेन फिर से हम देखते हैं, ये नेगेटिव नेगेटिव अपने आप को कैंसिल आउट कर देंगे, हमारे पास फिर से पॉजिटिव वेलोसिटी इस तरीके से आ जाएगी। तो ये क्वालिटेटिव एनालिसिस करने के दो तरीके हो गए, आप इस तरीके से नंबर्स भी देख सकते हो या फिर आप इस तरीके से डायग्राम बना करके समझ सकते हो। ये फॉर्मूला आता कहाँ से? हमारे पास जो वेव की इक्वेशन होती है, एक बार आप उसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो, एक बार आप उसको डिस्टेंस के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो, फिर दोनों को डिवाइड कर दोगे तो आपको ये वाला फॉर्मूला मिल जाता है। डिराइव करने की हमें ज़रूरत नहीं है, पता होना चाहिए। ये मैंने यहाँ पर आपको बना के दिखा दिया। इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं।
A progressive wave traveling along the positive x direction is represented by y is equal to xt. Uh, ये हमारे पास वेव का फंक्शन दे दिया है। Its snapshot at t is equal to 0 is given in the figure. The value of phi is. तो अभी वैल्यू ऑफ फाई किस तरीके से पता कर सकते हो? देखो हमें वेव की इक्वेशन तो दी हुई है, वैल्यू ऑफ फाई हमें पता करनी है। तो सबसे पहली चीज़ मैं क्या करूँगा, टी की वैल्यू ज़ीरो दी है और अगर मैं यहाँ पे देखूँ एक्स की वैल्यू जब मैं ज़ीरो रखता हूँ, एक्स की वैल्यू ज़ीरो है तो वाई की वैल्यू भी ज़ीरो आती है। तो एक चीज़ तो मुझे चल जाती है कि y at x is equal to zero comma t is equal to zero is equal to zero. यहाँ पर वैल्यूज़ रख दो तो यहाँ से मुझे वैल्यू मिलती है y is equal to a sine of zero minus zero plus phi is equal to zero. तो इससे मुझे क्या पता चलता है? इससे मुझे पता चलता है sine of phi is equal to zero आना चाहिए। तो क्या इससे मुझे पता चलता है phi is equal to zero आ गया, या फिर फाई की वैल्यू पाई भी हो सकती है। इन दोनों में से कोई आंसर आने वाला है। टू पाई भी हो सकती है, लेकिन हमारे पास फाई की वैल्यू इतनी होती नहीं है ना, टू पाई टू पाई के ऊपर होती नहीं है फाई की वैल्यू। ठीक है, तो अब बताओ इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन है। तो ये चीज़ आप किस तरीके से पता कर सकते हो? तो अब इसमें आपको देखना पड़ेगा कि अगर वेव पॉजिटिव साइड में जा रही है तो यहाँ पर पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी? पार्टिकल ऊपर की तरफ जाएगा ना, पॉजिटिव में जा रही है तो हमारे पास वेव थोड़ी देर बाद इस तरीके से होगी, यानी पार्टिकल ऊपर जा रहा है। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ velocity of particle at x is equal to zero, t is equal to zero is positive. इस इंफॉर्मेशन का यूज़ करके आपको बताना है इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कैसे आया? देखो हमें वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल पता करनी है, तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल क्या हो जाएगी? Velocity of particle is equal to d y upon d t at any x. X की वैल्यू हम यहाँ पर फिक्स कर दिया करते हैं। एक्स की वैल्यू यहाँ पर हम इस पर्टिकुलर केस में ज़ीरो ले लेंगे, तो हमारे पास वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल क्या हो जाएगा, उसकी वैल्यू आ जाएगी। देखो इसको आपको करना है differentiate with respect to time t. X की वैल्यू कांस्टेंट है तो हमारे पास वो वैल्यू आ जाती है minus a omega cos of k x minus omega t plus phi. X और टी की वैल्यू ज़ीरो रख दोगे तो ये दोनों के दोनों ज़ीरो हो जाएंगे, है ना। Velocity of particle at x is equal to zero, t is equal to zero, ये वाली वैल्यू आती है minus a omega cos of phi.
अच्छा, फाई की वैल्यू क्या है? फाई की वैल्यू हम देख चुके हैं, फाई की वैल्यू या तो ज़ीरो आने वाली है या पाई आने वाली है। तो यहाँ पर इन दोनों में से अब बताओ, अगर वेव हमारी इस तरफ जा रही है तो पार्टिकल की वेलोसिटी को पॉजिटिव होना पड़ेगा। पार्टिकल की वेलोसिटी पॉजिटिव होनी यानी कि cos phi has to be negative. For V P to be positive cos phi is equal to negative. और हमारे पास ये दो ऑप्शन है, इन दोनों में से बताओ कॉस की वैल्यू माइनस वन कब होती है, है ना। एक पे प्लस वन आ रही थी, एक पे माइनस वन आ रही थी, इसका मतलब phi is equal to pi. हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है। एक बार फिर से बताता हूँ यहाँ पे हो क्या रहा है। हमें ये स्नैपशॉट दिया हुआ था, इसको देख करके हमने x is equal to zero और t is equal to zero की वैल्यू डाली, तो यहाँ पर हमें पता चल जाता है कि भाई फाई की वैल्यू या तो ज़ीरो हो सकती है या पाई हो सकती है। अब पता कैसे चलेगा इन दोनों में से कौन सा सही है? तो क्योंकि वे पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही थी तो हमने पता कर लिया भाई वेलोसिटी पार्टिकल की ऊपर की तरफ है, यानी कि पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में हमें पता चल जाता है वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल पॉजिटिव होनी चाहिए। फिर हमने वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल का फॉर्मूला देख लिया। वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल के लिए एक्स की वैल्यू फिक्स कर दो, ज़ीरो रख दो यहाँ पे इसको, फिर इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल का हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है। उसमें अगेन एक्स और टी की वैल्यू ज़ीरो रख देंगे तो हमारे पास वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल ये आ जाती है, लेकिन इसकी वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए। पॉजिटिव होने के लिए कॉस फाई को नेगेटिव होना पड़ेगा, कॉस फाई को नेगेटिव होना पड़ेगा। ऑप्शन दो हैं, इन दोनों में से एक ही वैल्यू पे कॉस फाई नेगेटिव है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। Option number D is our correct answer. बहुत अच्छा सवाल था। वेव एंड पार्टिकल वेलोसिटीज़ को एक बार फिर से समराइज़ कर देते हैं। हमारे पास वेव इस तरीके से मूव करती है, लेकिन हर एक पार्टिकल ऊपर या नीचे मूव करता है। अगर आपको पार्टिकल की वेलोसिटी या एक्सेलरेशन पता करना है तो आप क्या करते हो, हमारे पास जो भी इक्वेशन होती है उसमें किसी भी पर्टिकुलर एक्स पे, यानी आप एक्स की वैल्यू फिक्स कर देते हो तो हमारे पास वेव इक्वेशन एक एस एच एम की इक्वेशन बन जाती है। आप उसको डिफ्रेंशिएट करोगे पार्टिकल की वेलोसिटी मिल जाएगी, उसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो पार्टिकल का एक्सेलरेशन मिल जाएगा। उनके ऊपर फिर आप एस एच एम वाले सारे के सारे फॉर्मूले लगा सकते हो, मैक्सिमम वेलोसिटी, मैक्सिमम एक्सेलरेशन, इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। अक्सर हमारे पास इस तरीके से वेव वेलोसिटी और पार्टिकल वेलोसिटी के डायरेक्शंस हमें पता करने होते हैं, तो हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, velocity of particle is equal to minus times velocity of wave into slope. तो इसका भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर आप ग्राफिकली यूज़ कर सकते हो। अगर हमें बोला है कि वेलोसिटी, वेव नेगेटिव वाई में मूव कर रही है तो यहाँ से मैं थोड़ा देर बाद की वेव इस तरीके से बना लूँगा और फिर कंपेयर कर लूँगा कि कोई भी पार्टिकल, मान लो यहाँ वाला पार्टिकल था तो थोड़ी देर बाद वो इधर आ रहा है, यानी कि उसकी वेलोसिटी नेगेटिव है। इस तरीके से हम देख सकते हैं, एनालिटिकली हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं।
ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा वो एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही प्यारे से क्रैश कोर्स का। उस क्रैश कोर्स में 40 दिन में हमने पूरी की पूरी इलेवंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स को कंप्लीट कर लिया विद कलरफुल ग्राफिक्स। दो दो घंटे की क्लासेस हैं, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन, उसको ज़रूर चेकआउट करो। साथ में आपको देखना पड़ेगा मेरा Vlogging Channel, पढ़ाने के अलावा मैं क्या-क्या काम करता हूँ। सोच रहा हूँ पूरे इंडिया की रोड ट्रिप कर लूँ, तो <laughs> उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज़रूर चेकआउट करना और Colourful Notes भी डाउनलोड कर सकते हो, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। हम मिलेंगे पूरे के पूरे फिजिक्स के कोर्स में। अरे मेरी पेंसिल बदल गई।